हेलो दिया स्टूदेंस वेलकम टु युगंदर टुटोरियल्स अन्य आच्चा वीडियो मदे आपन बगनारा equations reducible to pair of linear equation in two variables ओक या मदे आपलेला काई करा जास्तो तो जे equation आहे ते pair of linear equation मदे convert करा जास्तो अताप activity first दिलेगे complete the following table या मदे आपलेला काई equations दिलेता हैं ते आपलेला उखाई जाएगे ते equations हे linear equation आहेत का नाहीत या सगलायां च्वह मदे आपले variables आएथ ते variables denominator लाहेत मंजे तेंची जी degree आएथ ते minus 1 आसनार है आपलेला equation मंजे जी linear equation आसतो त्या ची वेरियेबल ची डिग्री ही वन असते, पनि या सगर्या एक्वेशन्स मा देते ची वेरियेबल ची डिग्री है, ती माइनस वन है, ते आमों यह अतलो कौन्त ही लिनियर एक्वेशन नाही है, सो फिर्स्ट एक्वेशन्स मा देते ची वेरियेबल ची डिग्री ही माइनस वन असते, इत्था एक्वेशन्स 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 तेभी वरति है तो आपन तेवे तेचह डिगरी माइनस वन होते है, मग जे यह यह डिगरी ही माइनस वन है त्यामोवे यहा लीनियर एक्वेशन हुआ शकत नहाए ओके déjàरापण कीच्गेशन iनट आपने एक से नो्मिनेटर लाए य पहिल्ए आपली जी पहली स्टेप आसना रहे ते आमदे आपन यानना पूट कराईज़। 1 अपन x plus 1, sorry x minus 1, इता आपली एक चूख हो शकते गी आपन x minus 1 ला पूट करूँ शकतो, पन आपन x minus 1 ला न पूट करता, इता आपन x minus 1 ला पूट कराईज़। 1 upon x minus 1 ला पूट कराईज़। 1 upon x minus 1 ला पूट कराईज़। 1 upon x minus 1 is equal to m and 1 upon y minus 2 is equal to n. ते दोन अपन पूट कराईजिय। So, बाइपटिं m and n, we get equation 5m plus n is equal to 2 अले एक्वेशन ला एक्वेशन नमबर 1 दिवया। आणि तया नंतर आपलेला में इता 6m-3n is equal to 1 एला equation number 2 दिवया So ही दोन जे equation मेला थे linear equation है कातर तेंचे जे variable से तेंची power ही वनना है m ची power 1 है n ची power 1 है पन इथा जे x अनी y variable है तेंची power minus 1 है तेमा आपन हे जे equation है तेंची रिडूस करूना आपन तेंचा linear equation मदे conversion के ले अता ही दोन equation solve करूना अपलेला m ची आनी n ची value फाइंड आउट करेचे ही equation solve करेला आपन elimination method वापरुशकतों कि वाँ क्रैमर सुरूल वापरुशकतों जी method तुम्हाले योग्य वड़ते जी सोपी वड़ते जामाती तुम्हाले confidence है ती method वापराईची मी सद्दय तो क्रैमर सुरूल वापरुशकतों by using क्रैमर सुरूल by using क्रैमर सुरूल ओके तो पहिलन दापन a1 a2 b1 b2 c1 c2 हे लिहुन गिया so a1 is equal to 5 a1 5 का हे तर पहिल्याची coefficient हे a1 असता so a1 is equal to 5 b1 is equal to 1 काहे नहीं मन्जे 1 असता आनी c1 is equal to 2 त्यास प्रमान a2 is equal to 6 b2 is equal to minus 3 minus 3 का करन हे 3 जी आहे ते minus sign बरोबर है त्याम वत्याता sign इथा आल so b2 is equal to minus 3 c2 is equal to 1 आपन a b c चे है value find out के लाथ त्याना आपन determinant find out कुरिया क्रेमर्स रूल सगया नहां हाईती है तर क्रेमर्स रूल मदे काही शंका वाट असली तर आपन याग ओदर चे वीडियो मदे क्रेमर्स रूल explain के लाएं तो वीडियो जावन भगा तो आपन पहलें दा determinant find out करते है determinant है a1 a2 b1 b2 आस आपन determinant find out करेचा आपन है डियो पुटप करोया a1 ची वाल्यू आए 5 a2 ची वाल्यू आहे 6 b1 ची वाल्यू आहे 1 और b2 ची वाल्यू आहे minus 3 या मदे गोंदर करो नका a1 एकड़ में जे a ची जे आहे term ती या सेडलासताथ आपनी बीचा इन्टु वन असा डिटर्मिनेंट सॉल कर रहे चास तो सगयन नमहित्य है 5 इन्टु माइनस 3 इस इकोल टू माइनस 15 अनि माइनस 6 ही माइनस का आलतर 3 ला जो माइनस 3 ला 5 नो मल्टिप्लाई के लाने तर त्याचा साइन सुद्धा माइनस में इता है सो अपलाला इता में ना रहे 5 माइनस 15 माइनस 6 इस इकोल टू माइनस 21 सो अपलाला दी ची वैल्यू इता में आले माइनस 21 त्याना अंतरा अपन दी एम ची वैल्यू फाइंड आउट करूया दी एम ची वैल्यू फाइंड आउट करता ना एम ची जे कोईफिशेंट हैत जे डी मदे एम ची जे कोईफिशेंट हैत A1 A2 याला पुलन रिप्लेस कॉंस्टेंट न करना रहे इता लिए अनगर आपन 2-1 इन्टू इन्टू ना भी स्वारी 1-3 सु इता अपनला एंसर में आना रहे 2-2-3-1-1 ओके तो 2-3-1-3-6 ंहे-1-6 का आलत रहे आपन-3 ला 2 न मल्टिपलाई यहाए त्या मूं माइनस 3 चा यह सांइन है निगेटिव त्या निगेटिव सांइ इता यह ना रहे, तो आपलेड़ा एंसर में उते है, माइनस सेवन, dm is equal to minus 7, याज प्रकारे आपन dn सुधा find out करना रहे, तो dn is equal to, जा आपन n चे coefficient है, मंझे है b1, b2 चे coefficient है, याला आपन constant न रिप्लेस करना रहे, तो इता आपलेड़ा में ना रहे, 2, sorry 2 नवे, इता आपन डिटर्मिनेंट है find out करना रहे, तो आपन इता तेचे value लिहुन गिया, a1 is equal to 5, a2 is equal to 6, c1 is equal to 2, c2 is equal to 1, आपन हाँ determinant find out करना गिया, तो 5 into 1 minus 6 into 2, 5 into 1 is equal to 5 minus 6 into 2 is equal to 12, 12 अई पिक्षा मुठा है, तेआम हैंचे जी subtraction है न रहे, त्या निगेटिव साइन रह, तेआम आपलेड़ा में आलो minus 7, तो dn is equal to minus 7, आपन M चे न चे value find out करोया, M is equal to dm divided by d, so dm चे value हा ही minus 7, और d चे value ही minus 21, सो हे माइनस ला माइनस साइन कैंसल जाला और अपलेला एंसर में ते 1 बाइ 3 याज प्रमाना अपन न ची वाल्यू फाइंड आउट करूया सो अपने एंसर अपने न ची वाल्यू में आले अथा आपन परत एम ला यानी अनला पूट कराई से या मदे अपन पहिलन दगाई के लिए तर वन अपन एकस माइनस वन ला एम पूट के लिए अभन आपन वाइ माइनस टूला एन पूट के लिए तो अपन परत पूट करूया Re-substituting the values Re-substituting values of M and n values of M and N so M is equal to 1 upon X minus 1 is equal to 1 by 3 अप लेले M ची value जाहे ती 1 by 3 में आले अपना cross multiply करूँगी हुए आप लेले में आ रहे X minus 1 is equal to 3 so हे minus 1 या साइडला है तो या साइडला ये लाना तर प्लस 1 होना है तामा X is equal to 3 plus 1 तामा X ची value अप लेले में आले 4 आपने X ची value इत्ता find out के लिए अता Y ची value find out कराएचे तामा N ला आपन परत put करना रहे N is equal to 1 upon Y plus 2 करना आपन Y plus 2 स्वारी Y minus 2 Y minus 2 ला आपन N put के लिए is equal to 1 by 3 करना N ची value सदा 1 by 3 ही में आले N ची value 1 by 3 में आले तामा आपन पर इत्ती पूट करते है cross multiply करना गिविया So Y minus 2 is equal to 3 ही minus 2 आहे त्या साइट लागे लाडना था plus 2 होनार So Y is equal to 3 plus 2 So Y ची value अप लेले में इत्ते 5 अता आपन शब्दात उत्तर लिए The required answer is X,Y is equal to 4,5 So यह प्रकार आपन ही एक जाम्पल सॉल करते है यह में बेसिक कंस्टेप एक कलाली पाईजे की पूट काई कराईजा यह दोनी एक्वेशन में यह कॉमन अस्त त्याला पन पूट करते है मापन determinant method की मां think elimination method की मां graph method शख्की टो graph method आको आपनोँ अपरत नहीं elimination method की मांту determinant method न आपन है solve करूंगे M-A HERD M give n 엔े में Thank D alla equation reducible method ना आपन solve करतू या टाइप चे example मदे आप लेला हे लक्षाद गेतल पाईजी कि put काय कराईचा है तब पहिला example वक्तो आपन तित देले 2 by x minus 3 by y is equal to 15 अन second equation है 8 by x plus 5 by y is equal to 77 जो पहिला question मदे put काय कराईचा है तर 1 by x is equal to m आनि 1 by y is equal to n हे put के लकी आप लेला linear equations method अन त्याना तरह आपन linear equations solve करेचा second example थोड़ा दिसायला typical दिसते त्यामों मी solve करून देतो आपन third example करवो गया so third example आप लेला है 27 upon x minus 2 plus 31 upon y plus 3 is equal to 85 अनि second equation है 31 by x minus 2 27 by y plus 3 is equal to 89 so या दोनी equation मदे common काय है x minus 2 y plus 3 है common है तरह आपन 1 upon x minus 2 1 upon x minus 2 ला m put करना रहे अनि 1 upon y plus 3 ला n put करना रहे so हे आप आसा put के लाने तरह आपले linear equation में तरह आपले आपन solve करू शक्तो तथा उते example मदे आपले ला काय दिले तरह 1 upon 3x plus y plus 1 upon 4x minus y is equal to 3 by 4 आणि दूसरा equation दिले 1 upon 2 into 3x plus y minus 1 upon 2 into 3x minus y is equal to minus 1 by 8 so या मदे common काय है तरह 3x plus y and 3x minus y हे common है त्यामा आपन त्याला पूट कराइचा 1 upon 3x plus y is equal to m आणि 1 upon 3x minus y is equal to n है आशा आपन पूट केल की linear equation में तरह आपन तरह आपन तरह क्रेमर सुरूल वा परोण क्यों है कोंते ही method वा परोण आपन solve करू शक्तो आणि तरह आपन जे m ची और n ची value में तरह परत पूट करूण x ची और y ची value find out करू शक्तो आथा मैं तुमाला second equation हाँ solve करूँ देतो हो सो है second number चे equation मदे x plus y और x minus y है दोनी equation मदे x और केत सो 1 upon x plus y is equal to m पूट करतो है आपन आणि 1 upon x minus y is equal to n पूट करतो है या मों आपन जे equation है reduce होंते linear equation बनना रहा है सो 10m plus 2n is equal to 4 है पहिले linear equation में आले अन दूसरा linear equation है 15m minus 5n is equal to minus 2 है अपला second linear equation है आथा तुम्हाला कॉंती method आपराई ची है स्टेप्स थोड़ा सायत मंज़ा स्टेप्स कमी है अनि लवकर सॉल होते त्यामों क्रैमर्स रूल चा आपन यूज करना रहे इता यह आपले लाए इता है 10, b1 में रहे लाए 10, a2 sorry, b1 में रहे 2, c1 में रहे 4, 10, 2 रहे लाए 4 है अपले लाए a1, b1 रहे, c1 में आले सो a2 में तो अपने लिए 15, b2 हे minus 5 है, करने लिए minus negative sign है, और c2 सो दा minus होना रहे करने ही minus 2 है, यहाँ c2 is equal to minus 2, यहाँ लिए ला मिला आले, अथा आपन d find out करोया, d for determinant, so d is equal to a1, a2 और b1, b2, हाँ d फक्त लग्षाठ्थे होला कि आपन dm, dn हे find out करो शकतो, आपन m चे term और n चे term हे constant ने replace करों, find out करो शकतो, सगयात महत्वाथा d लग्षाठ्थे होना, so अपने value put up करोया, 10, 15, 2, minus 5, okay, so 10 into minus 15, minus 15 into 2, so 10 into minus 15 is equal to, 15 into 5, okay, 10 into minus 5, so 10 into minus 5 is equal to minus 50, आणि 15 into 2 is equal to 30, ही minus 2 जसा ही तसा आले, so अपने लाए इता answer में तो minus 80, minus 80, d ची value अपने लाए में आले, minus 80, अथा आपन dm find out करोया, minus 20 plus 20, so अपना तर dm ची value find out करोतो है, dm ची value आसते है, c1, c2 into b1, b2, okay, so c1, c2 का है है, 4 minus 2, आणि b1, b2 आए, 2 into minus 5, sorry, 2 आणि minus 5, so याचा answer का है अपने लाए, 4 into minus 5, minus 2 into minus 2, so 4 into minus 5, minus 20, minus minus of 4, इता ही negative sign आले, so minus 20 plus 4 is equal to minus 16, so dm ची value आपने लाए, minus 16, तर dm ची value find out करोया, dm is equal to a1, a2 to c1, c2, कारण n ची जी टर्म आहे, n ची जी coefficient है, तरह आपने रिप्लेस के लाए constant ने, आपने लाए, तरह में लाए, a1 is equal to 10, a2 is equal to 15, और c1 is equal to 4, c2 is equal to minus 2, आपने लाए, 10 into minus 2, minus 15 into 4, so 10 into minus 2, जी minus 20, 10 into 15 into 4 is equal to minus 60, so आपने लाए, minus 18, dn ची value आपने लाए, minus 18, so dm आपने लाए, minus 16 में लाए, dn आपने लाए, minus 80 में लाए, आपने लाए, जो d आपने लाए, तरह में लाए, आपने लाए, n ची value लाए, find out करे, so m is equal to dm divided by d, dm ची value हे minus 16, divided by d ची value हे minus 18, so minus ला minus cancel होते है, और लाए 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 1 by 5 हे m ची answer है, so m is equal to 1 by 5, याज प्रकरे लाए, n ची value find out करा जिया, so dn divided by d dn ची value है ही minus 80 divided by minus 80 कंज़ d ची value है okay so negative लोगा negative cancel होते है और अपले लोगा 1 answer में ते है so n is equal to 1 m ची value 1 by 5 में ते n ची value 1 में ते so अपना resubstitute करुए है m चाने n चा value resubstituting values of m and n so m ची value अपना substitute के लिए 1 अपन x plus y is equal to 1 by 5 so अपना cross multiply करुए है x plus y is equal to 5 अपले लोगा पहिला एक्वेशन में ते है आणि n ची value substitute के लिए अपले लोगा दूसरे एक्वेशन में ना रहा है n ची value substitute के लिए एक्स माइनस y is equal to 1 में ते है so x minus y is equal to 1 है अपले लोगा equation number 3 दिवे है लोगा यहला equation number 4 दिवे है so 3 आणि 4 है जर equation बगित ले तर या मदे y ची term ही plus मद है आणि या मदे y ची term ही minus मदे है ते हमा तेनना add के लिए नितर y ची term ही cancel होना रहा है ते हमाँ adding equation 3 and 4 so x plus y is equal to 5 plus x minus y is equal to 1 so x ची term add होना रहा है अनि में ना 2x अनि y ची term cancel होना है plus y minus y cancel होना नित्य में ना 0 is equal to 6 so x is equal to 6 divided by 2 कान हे इंटू multiply मद या है यकड़े के लानतर है divide मद होना so x ची value अप्रेला में ते 3 अपन ही x ची value equation 3 मदे put कर रहा putting value of x in equation 3 so third equation मदे अप्रेला प्रेला अनतर 3 plus y is equal to 5 में रते है हे 3 इता plus है इकड़े लानतर माइनस होना so y is equal to 5 minus 3 so y is equal to 2 इता अपलेला x ची value में आले इता अपली y ची value में आले जा अपले एंसर है आपना ता एंसर लिए है दा रिक्वाइड एंसर है दा रिक्वाइड एंसर है दा रिक्वाइड एंसर है x, y is equal to 3, 2 so y या प्रकर आपन हा सुधा टाइप संपल है तुमाल जर काई शंकास तिलतर मला कमेंट सेक्शन मद इवी चारा वीडियो ला लाइक करा चैनल ला सब्सक्राइब करा थैंक्यू